Hello friends, welcome back to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं सुपर डिलीशियस, बहुत ही अमेजिंग रेसिपी gobhi के पकौड़े। और फ्रेंड्स, gobhi ka pakoda आपने बहुत सारे तरीके से खाया होगा, पर इस तरीके से आपने अभी तक बिल्कुल भी नहीं खाया होगा। इसे आप इस एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, या आप खुद ही देखकर समझ जाएंगे कि ये पकौड़े कितने अमेजिंग बने होंगे। फ्रेंड्स फ्रेंड्स एक ही बार में आपके पकौड़े भी एकदम परफेक्ट बने, इसके लिए आप वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा और स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा। तो चलिए हम बिना वक्त ज़ाय किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
इस सुपर डिलीशियस और अमेजिंग सब जो है हमने gobhi ka pakoda देखिए कितने बढ़िया, कितने हमें फूले फूले बनाकर रेडी किए हैं, देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना है फ्रेंड्स। दिखने में कितना अट्रैक्टिव दिख रहा है और टेस्ट में भी बहुत ही अमेजिंग है। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले हमने लेना है gobhi. इसमें gobhi हमने जो है ऐसा लेना है जिसके जो फ्लावर्स है वो बड़े बड़े हों इस तरह से। तो इसे हमने तोड़ लेना है, इसे हम चाकू से कट नहीं करेंगे, इसे हम तोड़ेंगे पहले हाथों से। उसके बाद जो ज़्यादा बड़े बड़े पीसेस होंगे ना तो उसे हम बीच से जो है कट कर लेंगे। तो इसी तरह से हमने सारे gobhi को जो है देखिए हमने कट कर लिया है। तो बस अब हमने जो है पानी को गर्म कर लिया है और इसमें हम ऐड कर देंगे gobhi को। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक। नमक से जो है इसके अंदर थोड़ा सा टेस्ट आएगा और जो हल्दी है उससे gobhi काफ़ी अच्छी तरह से जो है साफ हो जाएगी। तो बस इसे हमने ज़्यादा कुक नहीं करना है, मुश्किल से चार से पाँच मिनट कुक करेंगे और इसे रख देते हैं boil होने के लिए। इसके बाद हम जो है इसका secret masala रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने लिया है हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा का पाउडर, ajawain लिया है, red chilli powder लिया है और थोड़ा सा हमने जो है इसमें garam masala ऐड किया। इन सबको अच्छी तरह से हमने कर लेना है मिक्स। और मिक्स करने के बाद इसे हम रख देते हैं साइड में, तब तक हम gobhi को चेक कर लेते हैं। तो gobhi हमारी अच्छी तरह से जो है कुक हो चुकी है, करीब 70 से 80% कुक हो चुकी है। तो इसे हम निकाल लेते हैं। ये देखिए gobhi हमने काफ़ी अच्छी तरह से निकाला, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो बस अब हम इसमें जो है हम हमारा secret masala जो है वो इसे ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से हमने जो है इसमें मिक्स करना है ताकि gobhi के ऊपर अच्छे से मसाले चिपक जाएं और काफ़ी अच्छी तरह से लग जाए। फ्रेंड्स आप इस मसाले को एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। जिस तरह से फ्रेंड्स बना रहे हैं ना, सेम टू सेम आप इसी तरह से बनाइएगा, बिल्कुल टिप्स एंड ट्रिक फॉलो करिएगा कि आपकी गोभी बाहर से तो क्रिस्पी बनेगी और बहुत ही मज़ेदार दिखेगी, लेकिन अंदर से भी काफ़ी अमेजिंग और बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हो गए। तो ये देखिए मसाला चिपकने लगा। बस इसे हम जो है पाँच मिनट के लिए कवर करके छोड़ देंगे तो ये मसाले जो है सारे काफ़ी अच्छी तरह से आपस में चिपक जाएंगे। पकौड़े का टेस्ट और भी इनहेंस हो, इसके लिए हमने लेना है लहसुन, और लहसुन को हम जो है काफ़ी अच्छे से कूट लेंगे और कूटने के बाद इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। है ना फ्रेंड्स, बिल्कुल डिफरेंट तरीका। तो इस पानी का हमने जो है यूज़ कहाँ करना है हम आपको दिखाते हैं। तो इसके बाद हमने लेना है besan. besan मैंने 1 कप लिया है और इसके साथ ही अब हम इसमें ऐड कर देंगे बिल्कुल थोड़ा सा फूड कलर। फूड कलर पूरी तरह से ऑप्शनल है। इसके साथ ही हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। अब हमने जो है लहसुन का जो पानी है ना, उसी से इसका घोल जो है रेडी करना है। ये इससे जो है हमारा जो पकौड़ा है ऊपर से भी क्रिस्पी होता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसे हमने जो है अच्छे से मिक्स करना है और फिर इसे हमने जो थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है ताकि प्रॉपरली हमारा जो बेस है besan का वो एकदम परफेक्ट बने। और इसे हम जो है नॉन स्टॉप जो है फाइव मिनट तक इसे हमने करते जाना है, इस तरह से चलाते जाना है। तो देखिए कितना परफेक्ट जो है घोल बन गया है। इसे हम कवर करके रख देते हैं साइड में और हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। दूसरी तरफ हमारा जो कढ़ाई है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं ऑयल और ऑयल को भी हम अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तो ऑयल जब तक हमारा गर्म हो रहा है, हम जो है एक स्टेप और बाकी है घोल में, तो उसे हम चेक कर लेते हैं। को रेस्ट होते फाइव मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें जो है ऊपर से थोड़ा सा beking soda ऐड करेंगे और इसे एक मिनट अच्छे से स्टर करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद बस अब हमारा जो परफेक्ट है पकौड़े का घोल एकदम फुला फुला बन के हो चुका है रेडी। तो अब हम जो है ये देखिए जो हमने gobhi में मसाले डाले थे ना, वो काफ़ी अच्छी तरह से चिपक गया है देखिए। तो बस इसी तरह से हमने चाहिए था। तो अब हम gobhi को जो है इसमें डिप करेंगे और अच्छी तरह से डिप करके एकदम परफेक्ट घोल बना हुआ है। देखिए फ्रेंड्स कितना मज़ेदार जो है इसका जो बेस है वो एकदम बना हुआ है। अच्छे से पकौड़े के ऊपर ये एक besan चिपक गया। तो बस अब इसे हम डाल देते हैं ऑयल में। ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है मीडियम हीट पे। तो इसे हमने जो है एक एक करके अच्छे से डाल लेना है और इसे जो है अभी हमने बिल्कुल भी टच नहीं करना है। बीस सेकंड के बाद इसे हम टर्न करेंगे और इसी तरह से जो है हम इसे अलट पलट करते हुए इसे अच्छी तरह से कुक करेंगे। पकौड़े को फ्राई करते टाइम आंच को हम बिल्कुल स्लो रखेंगे और स्लो आंच पे ही इसे हम फ्राई करेंगे। दोनों साइड से हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स देख सकते हैं अभी से जो है हमारा पकौड़ा कितना फुला फुला बन के रेडी हुआ है। तो ये देखिए ये काफ़ी अच्छी तरह से अब फ्राई हो गया है। इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है, देख सकते हैं। तो इसी तरह से हमने जो है सारे पकौड़े को जो है फ्राई कर लेना है। ये देखिए तो बस अब हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स कितना फूला फूला बन के जो है हमारा पकौड़ा बन के रेडी हुआ है। तो बस इसी तरह से हमने जो है स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है और बस इस तरह से बाकी बचे हुए पकौड़ों को भी हमने फ्राई कर लेना है। पकौड़े हमारे बस थोड़े से फ्राई करने रह जाएंगे। तो एंड में हमने जो है 3 से 4 हरी मिर्च ली है और इसे बीच से स्लाइड करके डाल दिया है। उसे भी मैंने जो है पकौड़े के साथ फ्राई कर लिया है। पकौड़े के साथ हरी मिर्च खाना बहुत ही अच्छा लगता है।
फाइनली फ्रेंड्स हमारा जो पकौड़ा है वो सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। तो इसे आप हरी चटनी के साथ एंजॉय करें, बहुत ही मज़े का लगता है। फ्रेंड्स इसे हम जो है कट करके भी आपको दिखा देते हैं। ये अंदर से भी बहुत ही अच्छा पका हुआ है, ये देख सकते हैं अंदर तक बिल्कुल भी batter जो है कच्चा नहीं है, एकदम अच्छे से पका हुआ है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये दिखने में फ्रेंड्स जितना अट्रैक्टिव है ना, खाने में भी उससे भी ज़्यादा मज़ेदार था। इसका फ्लेवर हम बाजार जैसा बनाने के लिए हमने क्या करना है, ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है। इससे जो है इसका टेस्ट बिल्कुल बाजार जैसा आएगा, इनफैक्ट उससे भी मस्त लगेगा फ्रेंड्स। और बिल्कुल हेल्दी तरीके से ये तो हमने घर पे बनाया है ना, तो इसे आप इंजॉय करें, बहुत ही मज़ा आने वाला है और ये फटाफट से ख़त्म हो जाएगा।
देखा फ्रेंड्स हमने कितना अमेजिंग और कितना मज़ेदार gobhi ka pakoda बनाकर रेडी किया है। इस रेसिपी को आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को एक बार बनाएंगे ना, ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, चाहे बच्चे हो या बड़े, सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। विंटर में जब आप इसे बनाएंगे तो और भी सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर इसी तरह से एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। बाय।